चलता रहूंगा, चलते चलते माहिर हो जाऊंगा। चलता रहूंगा, चलते चलते माहिर हो जाऊंगा, या तो मंजिल मिलेगी और या फिर अच्छा राही बन जाऊंगा। इसी मोटिवेशन के साथ चलिए बात करते हैं आज के इस सेशन में, आज की इस वीडियो में कि हम लोग अपनी maths को कैसे मजबूत कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, आप लोग भी क्या इसकी तरह परेशान रहते हो? क्या आप लोगों की भी स्थिति जो है, आप लोगों की भी पोजीशन जो है वो क्या इस बच्चे की तरह रहती है कि हाँ भाई हमारे तो maths समझ में ही नहीं आती, हमारी तो maths बड़ी बेकार है, कैसे इसको अच्छा कर सकते हैं, हमारे समझ में ही नहीं आता, सर कुछ तो टिप्स बता दो, सर कुछ तो ट्रिक्स बता दो। तो आज वही टिप्स और ट्रिक्स मैं आपको बताने जा रहा हूँ और वो है केवल पांच ऐसी बातें जो अगर आप अप्लाई कर लेंगे तो आपकी maths बहुत अच्छी हो जाएगी। तो पहली जो बात है बेटा वो है एक सेपरेट नोटबुक, यानी कि आपको बच्चों प्रैक्टिस करने के लिए हर एक सब्जेक्ट की सेपरेट नोटबुक बनानी है। एक बात तो ये हो गई। अब ये तो मैंने बोला सेपरेट नोटबुक बनानी है सब्जेक्ट के लिए। अब अगर, अगर आपकी maths की ही मैं बात करूं तो बेटा maths में भी आपको क्या करना है कि सेपरेट नोटबुक बनानी है जो कि आपकी फेयर कॉपी होनी चाहिए। फेयर कॉपी में आपके जो है सारी की सारी चीज़ें, एक एक टॉपिक, फिर उस टॉपिक के बाद उसका एग्जाम्पल, फिर अगला जो है प्रैक्टिस क्वेश्चन, फिर ऐसे टॉपिक, फिर प्रैक्टिस क्वेश्चन, इस तरीके से होना चाहिए। ठीक है। अब इसमें आपके जो सेपरेट कॉपियां बनेंगी बच्चों, उसमें क्या करना होगा आपको, सेपरेट का मतलब है बिल्कुल एकदम अलग-अलग कॉपियां बनानी है। जैसे आपको होमवर्क की कॉपी अलग बनानी है, ठीक है, जो आपको होमवर्क मिलता है उसकी अलग, अलग कॉपी बनानी है। जो क्लास वर्क होता है, यानी कि जो हम लोग आपको पढ़ाते हैं, जो आपकी क्लासेस होती हैं, उसकी कॉपी आपको एक अलग बनानी है। और इसके साथ साथ में स्कूल की आपको अलग रखनी है। ये नहीं कि इन तीनों को आप मिला के एक कॉपी में काम कर रहे हो, तो फिर क्या होता है प्यारे बच्चों, खिचड़ी पक जाती है और हमें कुछ समझ में नहीं आता है। तो ये तो हो गई पहली बात। अब दूसरी बात करते हैं। सेकंड चीज क्या है बेटा, सेकंड बात है फॉर्मूले की लिस्ट। आपको क्या करना है, अपनी किताब जो है maths की, उस maths की किताब का हर एक चैप्टर उठा लेना है। चैप्टर नंबर एक से लेकर के कहाँ तक जाना है आपको, चैप्टर नंबर पंद्रह तक जाना है। और बच्चों आपको क्या करना है, फॉर्मूले जितने भी हैं सारे के सारे फॉर्मूले आपको यहाँ पर लिख लेने हैं। कुछ इस तरीके से सारे के सारे फॉर्मूले लिख लेने हैं कि भाई पहले चैप्टर में कौन-कौन से फॉर्मूले हैं, एक दो तीन जो भी हैं। दूसरे चैप्टर में जो जो फॉर्मूले हैं सेकंड चैप्टर डाल करके वो लिख लेने हैं। और आपको क्या करना है बेटा, इस लिस्ट को अपने रूम में आते जाते, जहां पर आप ज्यादा जाते हैं, जहां पर आप ज्यादा रहते हैं, वहां पर लगा लीजिए, ताकि आते जाते आप क्या कर सकें, रिवाइज कर सकें। और जब हम किसी चीज से बार बार आते जाते देखते हैं तो वो हमारे दिमाग में कहीं ना कहीं बैठ ही जाती है। तो एक टाइम तो ऐसा भी आएगा कि ये सारे के सारे फॉर्मूले हमारे दिमाग में बैठ जाएंगे जब हम उसको आसपास अपने आसपास आते जाते बार बार देखेंगे। जैसे हम लोग शीशे के पास बहुत जाते हैं अपने आप को देखने के लिए कि हम कैसे दिख रहे हैं, कैसे दिख रहे हैं, है ना। तो शीशे के पास ही लगा लो लिस्ट, या अपने कमरे का जो दरवाजा है उस दरवाजे के पीछे लगा लो, ताकि जब बार बार आओ जाओ तो वो तुम्हें दिखाई दे कि हाँ भाई लिस्ट है, फॉर्मूले की है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर ये होता है। समझ में आ गई बच्चों बात? ये हो गई दूसरी बात। अब आगे बढ़ते हैं, तीसरी बात की बात करते हैं, क्वेश्चन को दोबारा चेक करना। बेटा सवाल को ना दोबारा चेक करना बहुत जरूरी है। दोबारा का मतलब क्या, जैसे मान लो तुमने कोई सवाल करने की कोशिश की, तुमने किया किया किया, अब ये लास्ट में जाके हो गया गलत, तो तुम्हें क्या करना है, तो तुम्हें इसको दोबारा से चेक करना है as a teacher. As a teacher यानी कि अपने ही आप को तुम्हें टीचर बना लेना है, यानी कि अपने ही आप को तुम्हें अमित सर बना लेना है कि अगर मान लो तुम अमित सर हो जाओगे तो तुम अपने क्वेश्चन को कैसे चेक करोगे, तो तुम जो उस सवाल है उस सवाल पर तुम अपने आप को कितने नंबर दोगे, ये अमित सर यानी कि अपना टीचर बन करके चेक करना है। और फिर जो भी गलती है उस गलती को पकड़ो और उस गलती को सुधार करने की कोशिश करो। मान लो तुमने यहां पर गलती की, इस गलती को सुधारो, क्या गलती हुई, कैसे हुई वो गलती, आगे वो गलती नहीं होनी चाहिए, क्यों नहीं हुई या क्या है, मतलब उस चीज को पूरी अच्छी तरीके से समझो, ठीक है, यानी क्वेश्चन को दोबारा चेक करो एक टीचर की तरह। चलिए अगला पॉइंट है बेटा हमारा, कोशिश करना मत छोड़ो। बेटा आप जैसा कि जानते हैं कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, तो कभी भी आपको रुकना नहीं है। जैसे कई बार देखा गया है कि बच्चों ने दो तीन सवाल किए, चार सवाल किए, अब पांचवा सवाल जब उसने किया तो मान लो उससे पांचवा सवाल नहीं हुआ। अब ऐसा नहीं है कि अगर पांचवा सवाल आपसे नहीं हुआ तो आप उसे लेके बैठ जाओ और फिर सवाल करना छोड़ दो कि भैया ये तो मेरे से हो ही नहीं रहा, अब तो मेरे से हो ही नहीं सकती मैथ्स। अब मतलब कि सारी दुनिया भर की जितनी भी नेगेटिव बातें हैं वो तुम्हारे दिमाग में एकदम से आ जाएं, ऐसा नहीं होना चाहिए बेटा। कोशिश करना कभी नहीं छोड़ना है, आपको प्रैक्टिस करते रहना है। अरे पहली बार गलत होगा, दूसरी बार होगा, तीसरी बार होगा, चौथी बार होगा, कभी तो जाकर के सही होगा। मैं कहता हूं अगर दस बार में भी जाके ठीक हो रहा है ना, कोई दिक्कत नहीं है, तुम करो बेटा, उसका पीछा मत छोड़ो, यानी कोशिश करना मत छोड़ो, प्रैक्टिस करना मत छोड़ो बेटा। Practice makes a man perfect, यानी एक प्रैक्टिस ही है जो तुम्हें बेहतर बना सकती है, जो तुम्हारी मैथ्स को बेहतर बना सकती है। लिख लिख कर प्रैक्टिस करो, ठीक है। चलो अगली बात करते हैं, नेक्स्ट और लास्ट बात है बेटा सेल्फ स्टडी, जो कि अपने आप में बहुत जरूरी है। अब बच्चे क्या करते हैं कि स्कूल की पढ़ाई है उसको भी उसी में जोड़ देंगे, डाउटनट क्लासेस कर रहे हैं, डाउटनट पर पढ़ाई कर रहे हैं उसको भी उसी में जोड़ देंगे कि अरे हमने तो तीन घंटे की क्लास कर ली, अमित सर की भी क्लास की है, उन मैम की क्लास भी की है, उन सर की क्लास भी की है। बेटा इस बात से कोई मतलब नहीं है जब तक तुम सेल्फ स्टडी ना करो। अमित सर की क्लास में तुम्हें समझ में आएगा, नो डाउट, उसमें कोई बात नहीं है, लेकिन बेटा उसके साथ साथ में तुम्हें अपनी पढ़ाई भी करनी पड़ेगी। अगर तुम खुद से कम से कम तीन घंटे नहीं पढ़ रहे हो तो तुम्हारा बेटा पढ़ना बिल्कुल बेकार है।
तो तुम्हें कम से कम तीन घंटे तो खुद से पढ़ाई करनी है, जिसमें तुम खुद से प्रैक्टिस करो, जिसमें तुम खुद से याद करो, ये बहुत जरूरी है। तो प्यारे बच्चों, आज के लिए यही पॉइंट्स थे जो मैंने आप लोगों को बताए। अगर आप इन पॉइंट्स को अपने लाइफ में अप्लाई कर लेते हो maths के लिए, तो बेटा आपकी maths जो है ना लाजवाब होने वाली है। मैं सच बता रहा हूँ, मैं भी बहुत पहले भी वीक था, मैं भी इतना अच्छा नहीं था, लेकिन मैंने भी यही सारी चीज़ें करी और आज मैं आप लोगों को maths पढ़ा रहा हूँ। ये अपने आप में बच्चों बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो मैं यही चाहूँगा कि आप लोगों की maths भी अच्छी हो जाए और बाकी मेरी बेस्ट विशेज़ आपके साथ में है और मैं आपका साथ कभी छोड़ने वाला हूँ नहीं, ये भी आप जानते हैं बहुत अच्छे से। तो प्यारे बच्चों, इसी के साथ अगर आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो बेटा लाइक ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी, ठीक है। मिलेंगे आपसे अगले सेशन में, अगली वीडियो में और क्लासेस में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Take care, bye bye.